हेलो एवरीवन सो आज के इस वीडियो में हम कुछ एग्जाम्पल्स देखने वाले हैं examples of Chinese remainder theorem. उससे पहले एक आइडिया ले लेते हैं लीनियर कॉन्ग्रुएंस के बारे में, then हम स्टार्ट करेंगे एग्जाम्पल्स से। Suppose A congruent to B modulo M का ये मतलब है that M divides A minus B, ठीक है। सो इसको हम इस तरीके से बोलेंगे, A is congruent to B modulo M, and if वो नहीं होता तो हम बोलते हैं कि A is not congruent to B modulo M, जिसका रिजल्ट ये होता है कि जो एम है इसको ए माइनस बी करते हैं, M divides A minus B. For an example हमने सपोज लिखा कि five is congruent to zero modulo M, that means five divide five minus zero five by five, ठीक है, तो डिवाइड कर रहा है ये भी। नेक्स्ट एग्जाम्पल है nineteen is not congruent to two modulo three, तो थ्री डिवाइड्स यहाँ पे नाइनटीन माइनस टू हो जाएगा सेवनटीन, तो डिवाइड नहीं कर रहा है, तो ये एग्जाम्पल हो गया जिस केस में कॉन्ग्रुएंट नहीं है। Twenty three model, sorry, twenty three is congruent to three modulo ten, that means ten divides twenty three minus three, ten divide by twenty, ठीक है, तो ये भी uh, जो है सॉल्व हो रहा है। Next is fifty one is congruent to three modulo seven, that means seven divides fifty one minus three, seven divides forty nine, ठीक है। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स थे जिससे आपको थोड़ा आइडिया लगेगा। अब हम डिस्कस करते हैं example of Chinese remainder theorem. काफ़ी सिंपल सा एग्जाम्पल है। फर्स्ट इसमें आपको देखना है कि प्रोसीजर किस तरीके से सॉल्व करना है, फिर हम Chinese remainder theorem का प्रूफ डिस्कस करेंगे। फर्स्ट एग्जाम्पल है, यहाँ पर हमें तीन कॉन्ग्रुएंसेस गिवन है और इसमें आपको इंटीजर एक्स निकालना है। तो एक्स इन तीनों में ये एक्स ही है, ठीक है, तो तीनों कंडीशंस को सेटिस्फाई करते हुए हमारा ये एक्स निकलेगा। First is x is congruent to two modulo three, x is congruent to three modulo four, x is congruent to one modulo five, कुछ इस तरीके से। तो पहला स्टेप ये है, यहाँ पे ये जो वैल्यूज़ गिवन है टू थ्री वन, ठीक है, उनको हमें A one A two A three करके लिखना है और उनकी वैल्यूज़ को पुट कर देना है। A one is equals to two, A two is equals to three, A three is equals to one. और अगर आपके पास कॉन्ग्रुएंसेज और ज़्यादा होते तो हम A four A five and so on इस तरीके से लेते। अब यहाँ पर ये जो मॉडलो में हमें गिवन होता है ये हमेशा रिलेटिवली प्राइम होता है आपस में, लाइक इनमें से थ्री और फोर आपस में प्राइम नंबर है, कुछ भी कॉमन आपको नहीं मिलेगा। फोर एंड फाइव प्राइम है, थ्री एंड फाइव प्राइम है। तो ये जो होते हैं M one M two M three, जिसकी वैल्यूज़ मैंने यहाँ पर लिखी है, M one is equals to three, M two is equals to four, M three is equals to five, ठीक है, ये आपस में रिलेटिवली प्राइम नंबर्स होते हैं। तो आपको पहला स्टेप यही करना है, ए वन और एम वन को लिख देना है। ये काफ़ी ईजी वे है सॉल्व करने का Chinese remainder theorem की हेल्प से, ठीक है। Then वही सेम लाइन मैंने लिखी हुई है क्लियरली, ये जो तीनों हमें M one M two M three मिलते हैं वो रिलेटिवली प्राइम होते हैं। हमें एम की वैल्यू निकालनी है और ये एम की वैल्यू हमें इन तीनों M one M two M three इन सबको, इन सब का मल्टीप्लाई करने पे मिलेगी, ठीक है, तीनों का प्रोडक्ट होगा। तो three into four into five that is sixty.
ओके, तो हमें m की वैल्यू मिल चुकी है। हमें अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, b one, b two, b three की वैल्यूज़ निकालनी है। ये Chinese remainder theorem में हम इसका यूज़ करके निकालते हैं, that is m divided by m j, B J is congruent to one modulo M J, ठीक है। ये M J and this is also M J. इसको इक्वेशन नंबर ए या इसकी हेल्प से आप मान लो कि हम पूरा Chinese remainder theorem में जो एक्स की वैल्यू है, इंटीजर की वैल्यू है, वो निकालते हैं। तो हमें क्या करना है, एक बार जे की वैल्यू को वन रखना है, then again जे की वैल्यू को टू रखना है, then three रखना है और फिर B one, B two, B three की वैल्यूज़ को निकालना है। मैं जे की वैल्यू वन रखूँगी, so this will be m by m one, यहाँ पर ये बी वन हो जाएगा, this is also J, okay, and then this is congruent to one modulo m one. अब यहाँ पर एम वन की वैल्यूज़ को पुट करेंगे, that is three, ठीक है, और एम की वैल्यू को पुट करेंगे सिक्सटी, तो ये आ जाएगा sixty divide by three, okay. Then इसको सॉल्व करेंगे तो ये ट्वेंटी हो जाएगा, twenty B one, this is congruent to one modulo three. अब यहाँ से हमें बी वन की ऐसी वैल्यू को निकालना है जो इस कॉन्ग्रुएंट को सेटिस्फाई करे, ठीक है। अगर सपोज करो मैं बी वन की वैल्यू वन रखती हूँ तो ट्वेंटी इंटू वन ट्वेंटी, यहाँ पर इस साइड शिफ्ट होगा तो माइनस हो जाएगा, मतलब ट्वेंटी में से वन गया नाइनटीन, तो थ्री तो नहीं डिवाइड करता उसको, then three से तो वो डिवाइड नंबर नहीं होता, तो हमें ऐसा नंबर ढूंढना है जो थ्री से डिवाइड हो। Then अगर बी वन की वैल्यू मैं टू रखती हूँ, मुझे लीस्ट वैल्यू चाहिए जो मैं इससे मल्टीप्लाई करूँ या जो इस कॉन्ग्रुएंट को सेटिस्फाई करे। बी वन की वैल्यू अगर मैं टू रखूँ तो twenty into two that is forty, इधर जाएगा सब्ट्रैक्ट होगा तो forty minus one that is thirty nine, तो वो हो रहा है सॉल्व। तो ये जो लीस्ट वैल्यू मुझे मिली बी वन की वो टू मिली। नेक्स्ट अब जे वन की वैल्यू, जे की वैल्यू हम वन रख चुके हैं, जे की वैल्यू अब टू रखेंगे, वही सेम फॉर्मूला है, एम डिवाइड यहाँ पे एम टू हो जाएगा, ये बी टू हो जाएगा, ये एम टू हो जाएगा, ठीक है। Then M की वैल्यू रख दी सिक्सटी, एम टू की वैल्यू नेक्स्ट थी फोर, तो यहाँ पर भी फोर और यहाँ पर भी फोर। सॉल्व करेंगे इसको, this will be fifteen. अब मुझे बी टू की लीस्ट वो वैल्यू रखनी है जिसे सॉल्व करने पर ये कॉन्ग्रुएंट जो है पूरा सेटिस्फाई हो। वन रखेंगे तो फिफ्टीन आ जाएगा, fifteen minus one fourteen, fourteen four से डिवाइड नहीं होता। Then अगर मैं यहाँ पे टू रखूँगी तो fifteen into two thirty minus one twenty nine, वो भी सॉल्व नहीं होता। थ्री रखेंगे तो fifteen into three forty five और इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे यहाँ पे वन तो फोर्टी फोर हो जाएगा, जो कि डिवाइड हो जाता है फोर से, तो बी टू की लीस्ट वैल्यू हमें मिल गई थ्री। Then अब आ जाते हैं J is equals to three पर, वन भी रख चुके, टू रख चुके, अब थ्री की बारी है। M by M three, B three is congruent to one modulo M three. M three की वैल्यू थी फाइव, तो फाइव पुट कर दिया एंड एम की वैल्यू तो वैल्यू थी सिक्सटी, ओके। Then इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर हमें मिलेगा twelve B three and this and this, ठीक है। तो वैल्यू सब्सटीट्यूट करनी है, वन रखते हैं तो ट्वेल्व हो जाएगा, यहाँ पर ट्वेल्व इंटू वन ट्वेल्व, इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो इलेवन हो जाएगा, तो डिवाइड नहीं होता फाइव से। टू रखेंगे तो ट्वेंटी फोर, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ट्वेंटी थ्री, वो भी डिवाइड नहीं होता। थ्री रखेंगे तो थर्टी सिक्स, वन इधर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो थर्टी फाइव, वो हो जाता है। तो बी थ्री की जो लीस्ट वैल्यू मिली वो है थ्री, ठीक है।
अब आ जाते हैं, क्योंकि हमें कॉमन सोल्यूशन चाहिए तो ये भी आपको ये फॉर्मूला याद रखना है। जब हम थ्योरम अभी सॉल्व करेंगे तो आपको ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगी, ठीक है? तो उसमें क्या करना है, अभी जो ये हम लिख रहे थे M M M by M one B one M by M by M two B two and M by M three B three इन तीनों का सम करना है विद जो स्टार्टिंग में हमने A one A two A three लिया था ना, उनको मल्टीप्लाई करना है उनके साथ और कॉमन सोल्यूशन निकालना है। तो जैसे ही आप वैल्यू पुट कर दो यहाँ पर एम की एम वन की बी वन ए वन सब की वैल्यूज़ हमें पता है। जब इनकी वैल्यूज़ को हम पुट कर देंगे तो हमें जो ये वैल्यू मिल रही है सॉल्व करने के बाद that is two fifty one ठीक है? तो अब कुछ नहीं करना, ये हमें इस, इसको इस तरीके से लिखना है this x is congruent to two fifty one modulo m हमें क्या चाहिए थी? वैल्यू चाहिए थी, एक ऐसा एक्स इंटीजर चाहिए था जो हमने कॉन्ग्रुएंसेस लिखे, उन तीनों इक्वेशंस को सेटिस्फाई करे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इस टू फिफ्टी वन को इधर लिखेंगे और यहाँ पे मॉडुलो सिक्सटी आ जाएगा। दो मिनट के लिए इसको यहाँ से हटा दो, यहाँ पे कुछ नहीं है। तो हम क्या करेंगे, इसको चेक करेंगे कि जब आप टू फिफ्टी वन को सिक्सटी इसको डिवाइड करते हो सिक्सटी से तो क्या रिमाइंडर मिलता है। जब आप चेक करोगे, डिवाइड करोगे तो आपको रिमाइंडर मिलेगा इलेवन, ठीक है। तो यही हमारे एक्स की वैल्यू है जो हमें चाहिए थी, जो तीनों कॉन्ग्रुएंसेस को जो है सेटिस्फाई कर रही है। उसके लिए आप देखो, फर्स्ट आपको कॉन्ग्रुएंट जो गिवन था that was x is congruent to two modulo three. यहाँ पर वैल्यू रखेंगे हम इलेवन, तो आप चेक कर सकते हो three divides eleven minus two, तो ये हो रहा है, हो रहा है सॉल्व। नेक्स्ट आपको ये गिवन था, आपने वैल्यू पुट करी, so four divide eleven minus three, four by eight आ गया, ये भी हो रहा है सॉल्व। Then last जो कॉन्ग्रुएंट आपको गिवन था वो ये था, ये आपने इलेवन वैल्यू पुट करी और आपको आंसर मिला फाइव बाई टेन, तो ये भी सॉल्व हो रहा है, ठीक है। तो ये सबसे ईजी एग्जाम्पल था। एक छोटा सा एग्जाम्पल अब हम और देखते हैं। सेकेंड एग्जाम्पल है, यहाँ पर हमें तीन कॉन्ग्रुएंसेस गिवन है। फर्स्ट स्टेप मैंने आपको बताया था आपको क्या करना है, M one M two M three, A one A two A three की वैल्यूज़ पुट करनी है जो आपको यहाँ से मिल जाएगी, ठीक है। Then M की वैल्यू निकालनी होती है इन तीनों का प्रोडक्ट करके M one M two M three का, that is three into five into seven, that is one hundred and five. जो फॉर्मूला मैंने वहाँ पर लिखा था वही सेम फॉर्मूला यूज़ करके मैंने वैल्यू पुट की है यहाँ पर। तो एक बार मुझे बी वन की वैल्यू मिली है टू, then B to की वैल्यू मिली है वन एंड बी थ्री की वैल्यू मिली है अगेन वन, ठीक है। जो फॉर्मूला अभी हमने लास्ट यूज़ किया M by M J B J is congruent to one modulo M, इसी फॉर्मूले में एक बार जे वन जे की value one two and three put करके ये सोल्यूशन हमने निकाले हैं। Then common solution के लिए जैसा कि मैंने आपको बताया इन तीनों का सम करके हमें निकालना है and with A one A two A three इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये हमारे पास आंसर आ गया थ्री हंड्रेड एंड फोर्टीन। सो X is congruent to three hundred and fourteen modulo one hundred and five. तो हमें x की वैल्यू के लिए क्या करना है, इस 314 को 105 से डिवाइड करके चेक करना है कि आपको क्या रिमाइंडर मिल रहा है। तो जब हम डिवाइड करेंगे इसको 105 से तो हमें रिमाइंडर मिलेगा 104। तो x की वैल्यू जो है वो 104 हो जाएगी। ठीक है, मतलब कि जो ये आपको मिलेगा, ये जो हमने यहाँ पर लिखा है that is this is m, ठीक है, मॉडुलो m। लास्ट वाले एग्जाम्पल में भी वो मॉडुलो m था जो आप निकालोगे, ये हमारा, ये हमारी m की वैल्यू थी। ओके, तो ये सेकेंड एग्जाम्पल था। थर्ड एग्जाम्पल देखिए, सेम वही कॉन्ग्रुएंसेज हैं, A one A two A three की वैल्यू लिखी, M one M two M three की वैल्यू लिखी, एम की वैल्यू निकाली तीनों का प्रोडक्ट करके, देन इसकी वैल्यू लिखकर हमें B one B two B three की वैल्यू निकाली है, जहाँ पर हम एक बार वेरी करा रहे हैं, जे की value one two and then three. ठीक है, वहाँ से हमें वैल्यू मिल गई बी वन की वन, बी टू की फोर्टीन, बी थ्री की सिक्सटीन। कॉमन सोल्यूशन निकालने के लिए हमने इन सब में वैल्यूज़ को पुट किया और यहाँ पर हमारे पास जो इनका आंसर सोल्यूशन मिला है that is one five five six five three. आप सॉल्व करके चेक कर सकते हैं। देन हम ये क्या हो जाता है, हम इस तरीके से लिखते हैं ना, x is congruent to this number modulo six zero six one, ये हमारी m की वैल्यू थी। ठीक है, तो ये जो हमें मिलता है ये इसका हम इसको हमें डिवाइड करना होता है सिक्स ज़ीरो सिक्स वन से, फिर जो रिमाइंडर आता है वो ही हमारा सोल्यूशन या x जो हमें चाहिए होता है उसका आंसर होता है। Next is state and prove Chinese remainder theorem. जो थ्योरम यूज़ करके अभी हम वैल्यू निकाल रहे थे एक्स की, उस थ्योरम के बारे में है। तो इसकी स्टेटमेंट है लेट एम वन, अब ये थ्योरम आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगी क्योंकि इससे रिलेटेड एग्जाम्पल्स हमने पहले ही देख लिए हैं। स्टेटमेंट है let M one M two M three या फिर एम आर तक डिनोट जो कर रहा है पॉजिटिव इंटीजर्स सच that कि आपस में रिलेटिवली प्राइम है। अभी मैंने जब फर्स्ट एग्जाम्पल स्टार्ट किया था तो मैंने उसमें आपको बताया था, उसमें हमारे पास तीन ही थे, M one M two M three थे, इसमें एम आर तक भी हो सकता है। तो ये जो भी नंबर्स हमें मिलते हैं आपस में कैसे मिलते हैं, रिलेटिवली प्राइम होते हैं। इसमें आप कोई भी नंबर को एम वन एम टू ले लो या एम टू एम थ्री ले लो, मतलब आई की वैल्यू जे के इक्वल नहीं होनी चाहिए। M one M I and M J ले लिया, इन ये आपस में रिलेटिवली प्राइम है, so this will be is equals to one. कोई भी हमें कॉमन कुछ भी मिलेगा ही नहीं क्योंकि आपस में प्राइम है। ठीक है, तो आपस में ये जो भी नंबर्स हैं पेयर वाइज सारे आप प्राइम होते हैं। देन अभी हमने एग्जाम्पल देखा, मैंने आपको बताया था कि A one A two A three की वैल्यूज़ क्या होती हैं। ये भी डिनोट कर रहा है कि हमारे आर इंटीजर्स हैं। ठीक है, कुछ ऐसी वैल्यूज़ हमें कॉन्ग्रुएंसेस हमें गिवन थे, x modulo x is congruent to A one modulo M one, x is congruent to A two modulo M two and so on till R तक। तो ये हमारी एस्ट्रिक इक्वेशन हमने इसको नाम दे दिया। तो इसी तरीके से हमें कुछ कॉन्ग्रुएंसेस गिवन थी।
Then statement है then the congruences in this have a common solution. Common solution होगा ये जो x यहाँ पर लिखा हुआ है। Furthermore if x one and x naught are the two common solution, अगर एक्स वन, क्योंकि कॉमन सोल्यूशन तो इन सबका हो गई, अगर हम ये ले लें कि एक्स वन और एक्स नॉट इसके दो कॉमन सोल्यूशंस हैं, then x naught is congruent to x one modulo m, इस कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा अगर आपको एक और जो है सॉरी कॉमन सोल्यूशन मिल जाता है तो, ठीक है। जहाँ पर ये m की वैल्यू क्या है, इस m की वैल्यू, m की वैल्यू होगी m one cross m two cross m r तक, मतलब मल्टीप्लाई कर रख के हमें ये वैल्यू मिली है। तो एग्जाम्पल हमने सॉल्व किया था, उससे आपको पता चल गया होगा। अब आ जाते हैं इसके प्रूफ पे। सो स्टार्टिंग इसी से है, m की वैल्यू हमने इन सबका प्रोडक्ट करके मल्टीप्लाई करके निकाल ली। Then clearly if मैं m divided by this m j लिखती हूँ तो वो भी एक इंटीजर मिलेगा। जैसे अगर यहाँ पे इसको समझो, m मैंने मल्टीप्लाई करके निकाल लिया two into three into five, जो कि आपस में रिलेटिवली प्राइम है, मल्टीप्लाई करके निकालेंगे this will be thirty, okay. तो m by M जे अगर मैं निकाल रही हूँ थर्टी, एम, एम की value thirty and M J कोई भी इसमें से एक ले लेते हैं, सपोज करो इसमें से अभी थ्री ले लेते हैं, तो ये क्या बन रहा है, इसको डिवाइड करके टेन आ जाएगा, which is again an integer, ठीक है। और जी सी डी जब हम निकालेंगे तो हमें वन मिलेगा। यहाँ पर एम बाई एम जे और एम जे की जी सी डी वन मिल रही है, एम बाई एम जे ये रहा that is ten, और एम जे के साथ जी सी डी मतलब कि थ्री है ना, इन दोनों का जी सी डी क्या होगा, अगेन वन होगा, तो वही सेम चीज़ लिखी है। Also we observe that m by mj is divisible by mi. यहाँ पर ये जो m by mj है वो डिविजिबल हो रहा है किससे, mi से। अब यहाँ पर मैं m इस थ्री को नहीं ले सकती, ठीक है, क्योंकि mj यहाँ पर, यहाँ पर लिखा हुआ है कि m by mj is divisible by mi, जहाँ पर आई जे के इक्वल हो ही नहीं सकता, मतलब मैं ये फ-, थ्री नहीं ले सकती, बाकी के दो ले सकते हैं, चाहे टू लो चाहे फाइव लो, तो वो डिवाइड तो कर रहा है ना, तो सेम वही, ठीक है। तो कि मैंने एक एग्जाम्पल का, इसलिए छोटा सा एग्जाम्पल की हेल्प ली है ये सारे स्टेटमेंट्स आपको बताने के लिए। तो जो G C D M J के साथ होगा वो तो वन होगा, बट एम आई के साथ वो डिविजिबल होगा। बाकी आप अगर एम आई टू लो चाहे फाइव लो तो ये एम बाई एम जे जिसकी वैल्यू टेन थी वो डिविजिबल हो जाएगा, बट ये जो एम जे आपने लिया है, इसको डिवाइड करके आपने ये वैल्यू बनाई है, उसके साथ जो उसका जी सी डी होगा that will be one. Now since हमें ये पता है कि M, M by M J और एम जे के बीच का जी सी डी जो है वो वन है, एक थ्योरम का इसमें यूज़ किया गया है। थ्योरम की स्टेटमेंट ये है कि if G C D A and M के बीच में जी सी डी जो है वो वन आ रहा है, then there is an x such that कि A x is congruent to one modulo m and conversely further this x is unique up to the congruences.
अब यहाँ पर हमने लास्ट अभी काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स किए हैं, उसमें ए और एम वन, ए और एम आपको पता ही है क्या होता है। अगर मान लो उन दोनों का जो जीसीडी है वो हमें वन मिल रहा है, then हमें एक एक्स ऐसा मिलेगा कि हम ए इंटू एक्स कर दें, इसका जो this will that will be congruent to one modulo m, ठीक है। Then conversely भी इसका बताया गया। तो इस थ्योरम का हमें छोटा सा रिजल्ट ये यूज़ करना है। For each j there is an integer b j such that, जैसे कि यहाँ पर इसको मैं पूरा ए मान लूँ, इसको मैं पूरा एम मान लूँ, दोनों का जीसीडी क्या आ रहा है, वन आ रहा है, ठीक है। तो ये कंडीशन ए और एम का जीसीडी वन। Then मेरे पास क्या एग्जिस्ट करेगा, एक्स एग्जिस्ट करेगा। उसके लिए मैंने इसको बी जे ले लिया जो एग्जिस्ट कर रहा है। तो किस तरीके से कर रहा है, ए की वैल्यू लिख दी, यहाँ पर एक्स की जगह हमने बी जे माना है तो बी जे कर दिया, that is congruent to one modulo m. तो यहाँ पर एम हमारा एम जे हम लेकर चल रहे हैं, ठीक है। Then again यहाँ पर ए और एम का चल रहा था ना, तो यहाँ पर जो भी हमने हम हमें मॉडुलो जिसके साथ चाहिए वो हमने वैल्यू लिख दी है एम जे। Then again हमें ये जो ए जे अगर हम मल्टीप्लाई करें तो ए जे इस साइड भी हो जाएगा और यहाँ पर वन इंटू ए जे करेंगे तो ये आ जाएगा। इसको हमने इक्वेशन नंबर वन मान लिया। अभी हमने स्टार्टिंग में ही लिखा था कि ये जो एम बाई एम जे है वो डिविजिबल हो रहा है एम आई से, मैंने एग्जाम्पल के थ्रू आपको बताया भी था। तो इसका मतलब ये है कि अगर डिविजिबल हो रहा है तो रिमाइंडर क्या मिलेगा आपको, ज़ीरो मिलेगा। So we must have M M by M J into B J, जब से डिविजिबल हो रहा है तो this is congruent to zero modulo M I, ठीक है, ये M I for I is not equals to J, इसको इक्वेशन नंबर टू दे दिया। Now next, अभी हमने एग्जाम्पल जब करा तो मैंने आपको कॉमन सोल्यूशन के लिए बताया था एक्स not की वैल्यू हम निकालते हैं सबका सबमिशन करके, तो वही सेम चीज़ है M by M J B J into में ए जे, इन सबका सबमिशन करते हुए हम एक्स not की वैल्यू निकालते हैं जो कॉमन सोल्यूशन करके मैंने एग्जाम्पल में आपको बताया। Then इसकी वैल्यू एक बार जे की वैल्यू वन रख दिया तो M by M one B one A one, एक बार जे की वैल्यू टू रख दिया तो M by M two B two A two and so on till one से लेकर आर तक चल रहा है तो आर तक कर दिया। Clearly we must have x naught is equals to this m by m1 b1 a1 modulo m1, ठीक है। देखो बाकी की सारी जो वैल्यूज हैं वो ज़ीरो हो जाएंगी। ऐसा क्यों? क्योंकि अगर आप एम वन का एम, एम वन के साथ कर रहे हो तो तो आंसर जो है आपको रिमाइंडर मिलेगा, बट अगर आप एम टू का एम वन के साथ कर रहे हो तो आंसर क्या आ जाएगा, ज़ीरो आ जाएगा। इक्वेशन नंबर टू पे थोड़ा सा हम फोकस करेंगे। इसका ये this is divisible by M J, आप यहाँ एम आई, ये देखिए ये जे है एंड this is I, तो जब आपस में दोनों अलग अलग हो रहे हैं, एम जे एम आई आपस में अलग हो रहे हैं, तो रिमाइंडर हमें क्या मिल रहा है, ज़ीरो मिल रहा है। तो वही सेम कॉन्सेप्ट लगाकर हमने यहाँ पर इसको लिखा है, क्योंकि फर्स्ट में जब मैं इसको मॉडुलो एम इस पे लगा रही हूँ, मॉडुलो एम वन लगा रही हैं, तो आप देखेंगे कि इसमें एम वन है एंड एम वन, तो यहाँ पर सॉल्यूशन हमें मिलेगा, रेस्ट एवरी जो जो सारी जगह है वहाँ पर हमें आंसर जो है वो ज़ीरो मिलेगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये एम जे बन रहा है तो ये एम आई बन रहा है, वैल्यू इक्वल इक्वल नहीं है ना, तो जब value I is not equals to J बन रहा है तो आंसर क्या मिल रहा है, जीरो मिल रहा है। इस वजह से सारे वापस के ऑल जो टर्म्स हैं सारी बाकी की वो हट जाएंगी जब हम इसमें मोड एम वन लगाएंगे।